हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? तो आज स्टार्ट करते हैं हम district doda, district doda के बारे में। तो ये रहा district doda. तो इसकी जो नेबर डिस्ट्रिक्ट जो हैं वो कौन कौन सी है? इसकी नेबर डिस्ट्रिक्ट है डिस्ट्रिक्ट किश्तवाड़ पड़ती है, जो सबसे बड़ी डिस्ट्रिक्ट है, और अनंतनाग के साथ भी ये कुछ अपना पार्ट शेयर करता है। उसके बाद रामबन डिस्ट्रिक्ट, उसके बाद हमारा उधमपुर डिस्ट्रिक्ट रहा और ये कठुआ डिस्ट्रिक्ट रहा। तो ये कितनी डिस्ट्रिक्ट के साथ शेयर करती है बाउंड्री? ये शेयर करती है फाइव डिस्ट्रिक्ट के साथ boundary. District Kishtwar, district Anantnag, district Ramban, district Udhampur और डिस्ट्रिक्ट कठुआ के साथ शेयर करती है बाउंड्री। तो स्टार्ट करते हैं हम। तो इसके according to the record of right, मिसली हकीकत, मिसली हकीकत जो इसके रिकॉर्ड से हमें पता चलता है, इसके जो मेंटेन्ड किया गया है वो स्टेट रेवेन्यू डिपार्टमेंट ने मेंटेन किया गया है इसके रिकॉर्ड मिसली हकीकत। तो इसका जो doda का हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे सिचुएटेड है? Doda, name from district headquarter. तो इसका एक कहानी है, एक हम कहानी है कि यहाँ पे जो district doda जो है वो नाम कैसे पड़ा, doda जो है वो नाम कैसे पड़ा। तो ये नाम जब यहाँ पे राजास का शासन चलता था तो एक यूटेंसिल मेकर थे जिनका नाम था दीदा। तो वो पाकिस्तान के मुल्तान के रहने वाले थे। कौन थे? दीदा एक यूटेंसिल मेकर थी, वो पाकिस्तान की रहने वाली थी। उन्होंने क्या किया, वो पाकिस्तान से माइग्रेंट होके doda में आए। तो उन्होंने doda में क्या किया, वो वहाँ पे परमानेंटली यहाँ पे सेटल हो गए और उन्होंने यहाँ पे एक यूटेंसिल फैक्ट्री खोली और यूटेंसिल फैक्ट्री के साथ में आहिस्ता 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 यहाँ पे जो परमानेंट सेटल हो गए तो उन्हीं के नाम से, दीदा के नाम से ही doda नाम यहाँ पे, उन्हीं के नाम से doda नाम यहाँ पे रख दिया गया, उसी के नाम से जाना जाने लगा। तो क्या हुआ, दोबारा बताता हूँ। एक यूटेंसिल मेकर थे जिनका नाम था दीदा, वो माइग्रेंट होके पाकिस्तान, मुल्तान पाकिस्तान से doda में आए और यहाँ पे परमानेंटली सेटल हो गए। और यहाँ पे उन्होंने क्या किया, यहाँ पे उन्होंने एक फैक्ट्री खोली, यूटेंसिल मेकर मतलब बर्तन बनाने वाला एक फैक्ट्री बोली।
फैक्ट्री खोली। किसने खोली फैक्ट्री? ये दीदा ने खोली। और दीदा कौन थे? दीदा एक यूटेंसिल मेकर थे। और रहने वाले कहाँ के थे ये? रहने वाले ये मुल्तान पाकिस्तान के रहने वाले थे। वहाँ से ही माइग्रेंट होके doda में आई और यहाँ पे परमानेंटली ये सेटल हो गए यहाँ पे। और इन्होंने क्या किया, इन्होंने यहाँ पे एक फैक्ट्री खोली, यूटेंसिल फैक्ट्री खोली और उसी के नाम से आहिस्ता आहिस्ता करके टाइम के साथ साथ में उन्हीं के नाम से doda जाना जाने लगा। और दीदा के नाम से ही बाद में आहिस्ता आहिस्ता दीदा के नाम से doda नाम पड़ गया। तो पहले क्या था, पहले जब मतलब जो किश्तवाड़ था वो स्टेट पड़ती थी और इनकी कैपिटल कौन सी थी, इनकी जब राजास के शासनकाल में, तो इनकी कैपिटल जो थी, विंटर कैपिटल, वो थी doda. यहाँ तक समझ आ गया? दोबारा बताता हूँ मैं क्या हुआ, doda नाम कैसे पड़ा। एक यूटेंसिल मेकर थे जिनका नाम था दीदा, वो पाकिस्तान मुल्तान के रहने वाले थे। उन्होंने क्या किया, वहाँ से माइग्रेंट होके doda पहुँचे और यहाँ पे परमानेंट सेटल हो गए। और यहाँ पे उन्होंने क्या किया, बाद में फैक्ट्री खोली। Factory sorry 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 हाँ, तो परमानेंटली सेटल हो गए doda में और इन्हीं के नाम से आहिस्ता आहिस्ता doda नाम पड़ गया। तो doda जो है विंटर कैपिटल थी किसकी, किश्तवाड़ की। When did Doda district established? Doda district कब आई? वो आई 1947 में, 1948 में, 1949 में या 1950 में? इसके आंसर नीचे शो हो गया आपको, इसका छुपाने का कोई फ़ायदा नहीं, ठीक है। तो इसका आंसर है 1948 में doda District जो है वो बनी। और doda District कब बनी? 1948 में। और doda को land of fair and festival भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? फेयर एंड फेस्टिवल कहा जाता है doda को। आगे चलते हैं, doda District जो थी वो उधमपुर डिस्ट्रिक्ट से अलग कब हुई? पहले एक ही डिस्ट्रिक्ट थी उधमपुर। उधमपुर में ही पहले रामबन डिस्ट्रिक्ट आता था, किश्तवाड़ आता था, doda आता था। और बाद में क्या हुआ, बाद में ये अलग कर दिया गया, doda को अलग किया गया, जिसके साथ में रामबन और उधम, वो रामबन और किश्तवाड़ रहा। रामबन, किश्तवाड़ और doda को, इनको एक ही डिस्ट्रिक्ट से जाना जाने लगा। किस डिस्ट्रिक्ट से? Doda District से। और doda District कब बनी? Doda District उधमपुर से अलग कब हुई?
कब हुई? 1947 में अलग हुई, 1948 में अलग हुई, 1949 में अलग हुई या 1950 में? तो कब अलग हुई? district doda उधमपुर डिस्ट्रिक्ट से अलग कब हुई? और ये अलग हुई 1948 में। 1948 में क्या हुआ? Doda along with Bhaderwah, Kishtwar, Ramban, Batote and Banihal area as was carved out from Udhampur district. क्या हुआ 1948 में? doda, bhaderwah, किश्तवाड़, रामबन, बटोत और बनिहाल अलग कर दिया गया उधमपुर डिस्ट्रिक्ट से। कब हुआ? 1948 में। ठीक है, आगे चलते हैं। हाँ, रामबन और किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट कब अलग हुए doda District से? ये हमने पिछले टॉपिक में ही पढ़ा था जब हमने रामबन डिस्ट्रिक्ट पढ़ा था, तो इसमें ही पढ़ा गया था हमने कि रामबन अलग कब हुआ doda किश्तवाड़ से, doda से या किश्तवाड़ से। और वही क्वेश्चन यहाँ पे भी अभी है, रामबन और किश्तवाड़ अलग कब हुआ district doda से? ये कब हुआ? 2006 में अलग हुआ, 2007 में अलग हुआ, 2008 में अलग हुआ या 2005 में अलग हुआ? ये अलग हुआ 2007 में। हाँ, हु कंक्योर doda? doda को किसने कंक्योर किया? रंजीत सिंह ने किया, मलदेव सिंह ने किया, हरि सिंह ने किया या गुलाब सिंह ने किया? तो किसने किया? doda को कंक्योर किसने किया? ये किया गुलाब सिंह ने। और गुलाब सिंह ने कब किया? 1822 एडी में गुलाब सिंह ने doda को कंक्योर कर लिया। हाँ, अभी हमने दीदा के बारे में ऊपर पढ़ा था कि दीदा कौन थे। दीदा कौन थे? राजा थे, ऑथर थे, ट्रेवलर थे या यूटेंसिल मेकर थे? तो दीदा कौन थी? यूटेंसिल मेकर थे और इन्हीं के नाम से doda नेम पड़ा। और ये दीदा कहाँ के रहने वाली थी? ये पाकिस्तान मुल्तान के रहने वाले थे और वहाँ से इन्होंने ये माइग्रेंट होकर doda आए और doda में इन्होंने क्या किया, एक फैक्ट्री खोली, यूटेंसिल मेकर फैक्ट्री खोली और आहिस्ता आहिस्ता इसी के नाम से, दीदा के नाम से ही doda नेम पड़ गया। हाँ, doda fort किसने बिल्ड किया? हरि सिंह ने बनाया, रणबीर सिंह ने बनाया, मेदिनी पाल ने बनाया या मलदेव सिंह ने बनाया? तो ये किसने बनाया?
किसने बिल्ड किया? राजा मेदिनी पाल ने। और राजा ना, राजा मेदिनी पाल कौन थे? ये राजा थे राजा मेदिनी पाल। इनने कंप्लीट किया, ये जो कंप्लीट है ये इनके सन ने किया, सत संपत पाल ने किया 1733 में। ये जो है doda fort, ये लेफ्ट बैंक पे पड़ता है, लेफ्ट साइड पड़ता है chenab river के doda में। और इसको डिमोलिश किया गया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने। कब किया इसको डिमोलिश? 1952 में। ये एक बार क्वेश्चन पूछा गया था jkssb के पेपर्स में, कहीं पूछा गया था कि doda fort को डिमोलिश कब किया गया, तो ये डिमोलिश किया गया 1952 में। doda fort को डिमोलिश किया गया 1952 में, ठीक है। doda fort किसने बनाया? राजा मेदिनी पाल ने। और इसको कंप्लीट किया किसने? उनके सन सतपाल संपत पाल ने 1733 में। और ये कहाँ पे पड़ता है? लेफ्ट बैंक chenab river के लेफ्ट पे पड़ता है ये। और ये जो doda fort है इसको डिमोलिश किया गया बाद में किसने? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसको डिमोलिश किया गया 1952 में। और यहाँ पे जो अभी 1952 में इसको डिमोलिश करके वहाँ पे भी एक स्कूल है। गवर्नमेंट ने कब डिमोलिश किया doda fort को? doda fort को गवर्नमेंट ने डिमोलिश कब किया गया? तो ये भी हमने ऊपर पढ़ा था, कब किया डिमोलिश? 1952 में इसको डिमोलिश किया गया। और वहाँ पे अभी एक स्कूल है, स्कूल का नाम government boys high secondary school doda है, वहाँ पे अभी एग्जिस्ट करता है वही। हाँ, when did Doda fort was converted into jail? Doda fort को जेल में कब कन्वर्ट किया गया? 1918 में, 1919 में, 1920 में या 1917 में? doda fort को जेल में कन्वर्ट किया गया 1919 में। When did Maharaja Gulab Singh conquer Doda? Maharaja Gulab Singh ने doda को कंक्योर कब किया? 1821 में, 1822 में, 1823 में, 1820 में। वो कब किया गया? 1822 में। महाराजा गुलाब सिंह ने कंक्योर किया doda को 1822 में। When did English traveller G T Vizzini visit Doda and has written in his travelogue? ये कब आए doda और इन्होंने अपना ट्रेवलॉग लिखी? 1827 में आए, 1828 में आए, 1829 में आए या 1830 में आए? ये कब आए थे doda? 1829 में ये doda आए।
कौन? जीटी विजनी। इन्होंने विजिट किया था doda में 1829 में और उन्होंने अपनी ट्रेवलॉग लिखी थी यहाँ पे। बुक लिखी तारीख है राजन, जो तारीख है राजन है बुक, इसका ऑथर कौन थे? ठाकुर कहू सिंह बल्लोरिया। इन्होंने क्या लिखा था इस बुक में? इसमें लिखा गया था कि seventy fort in there were seventy fort in Jammu, seventy fort in Jammu में। There fort were use to stock, किस लिए यूज़ किए जाते हैं? स्टॉक आर्मरीज के लिए, डिफेंस इक्विपमेंट के लिए या फूड ग्रेन्स के लिए ये यहाँ पे स्टोर किया जाता था। और ये जो जितने भी हाँ ये फोर्ट्स वगैरह थे ये यूज़ किए जाते थे इन चीज़ों के लिए, जो सेवेंटी फोर्ट हैं जम्मू में। और ये किसने लिखा था? ठाकुर काही सिंह बलोरिया ने। किस बुक में लिखा है? तारीख ए राजगाने में। Maharaja Gulab Singh rebuilt Doda fort because of fear and possible attack from the rajas of. Maharaja Gulab Singh ने क्या किया? रिबिल्ट किया doda fort को, किसके अटैक से बचने के लिए? कौन से राजा के अटैक से बचने के लिए? किश्तवाड़, bhaderwah, ramban या नन ऑफ these. तो कौन से राजा के अटैक से बचने के लिए? bhaderwah के राजा के अटैक से बचने के लिए इन्होंने क्या किया? इन्होंने doda fort को दोबारा से रिबिल्ट किया। Name the pit that was in the courtyard of Doda fort which were used in criminal during the winter season. Winter season में doda fort में एक पिट था जो यूज़ किया जाता था, क्रिमिनल्स को उसमें डाला जाता था। कब? विंटर सीजन में क्रिमिनल्स को उसमें डाला जाता था। तो और उस पिट का क्या नाम था? दोबारा बताता हूँ। एक पिट था doda fort में जिसको सर्दियों के टाइम में क्रिमिनल्स को वहाँ पे ढाला जाता था, और उस पिट का क्या नाम था? ऑप्शन है जेल खाना, चाह बच्चा, अंधेरी गुफा या नन ऑफ these. तो इसका सही ऑप्शन है चाह बच्चा। तो चाह बच्चा नाम का एक पिट था जिसमें क्रिमिनल्स को डाला जाता था विंटर सीजन में। bhaderwah को और किस नाम से जाना जाता है? Land of flowers, land of meadows, mini Kashmir या नन ऑफ these. bhaderwah को और किस नाम से जाना जाता है? इसको जाना जाता है मिनी कश्मीर के नाम से।
और साथ में land of splendours and surprises, also called नागों की भूमि, लैंड्स ऑफ स्नेक भी कहा जाता है, नागों की भूमि भी कहा जाता है, land of splendour and surprises भी कहा जाता है, मिनी कश्मीर भी कहा जाता है। और यहाँ पे अभी हाल ही में 2019 में एक संगम यूथ फेस्टिवल हुआ भद्रवाह में, जिसको ऑर्गेनाइज किया गया 2019 में। किसने ऑर्गेनाइज किया गया? इंडियन आर्मी ने। सियोज मिडो भद्रवाह जो है diamond in the crown of Bhaderwah, camping ground है। थाउजेंड ऑफ यात्री जब कैलाश यात्रा जाती है तो भद्रवाह में यहाँ पे बहुत सारे यात्री जमा हो जाते हैं। कहाँ पे? सियोज मिडो भद्रवाह जो है। आगे चलते हैं, अभी हम महाराजा प्रताप सिंह के बारे में पढ़ते हैं। तो जब महाराजा प्रताप सिंह राजा थे जम्मू कश्मीर के, इन्होंने क्या किया, इन्होंने गिफ्टेड किया भद्रवाह को in the younger brother Raja Amar Singh को। तो ए जिगर, जिगर उन्होंने क्या किया, डोने अपने यंगर ब्रदर को क्या किया, गिफ्ट किया। किसने किया? महाराजा प्रताप सिंह ने। और क्या नाम था? जिगर, ठीक है। Jigar comprised Bhaderwah, Bhalessa and the west area left of river Chenab, from Thathri से लेकर खिलेनी डोडा तक। तो एक साइड से खिलेनी डो खिलेनी और एक साइड से ठाठरी तक इन्होंने क्या किया, गिफ्ट किया किसको, जिसको जिगर कहा कहते थे। तो उन्होंने गिफ्ट किया किसको, अपने यंगर ब्रदर को, अमर सिंह को, जिसका नाम अमर सिंह था। और गिफ्ट किसने किया, महाराजा प्रताप सिंह ने, ठीक है। ये रहा। तो आगे चलते हैं। मेन सोर्स जो रिवर तवी है, जो, जो जम्मू के बीचों बीच बहती है रिवर तवी, इसका मेन सोर्स कहाँ है, कहाँ से निकलती है? तो ऑप्शन है काला नाग, कलहोई ग्लेशियर, अस्पति ग्लेशियर या नन ऑफ दीज. तो मेन सोर्स इसका क्या है? Aspati glacier. Kala Nag is tributary of river. ये काला नाग जो है ट्रिब्यूटरी है, किस रिवर की ट्रिब्यूटरी है? ये जो ट्रिब्यूटरी है ये है चिनाब रिवर की ट्रिब्यूटरी। डोडा जो है फेमस है, किसके लिए फेमस है? एप्पल्स के लिए फेमस है, गुच्ची के लिए फेमस है। एप्पल, सेब, गुच्ची, जिसको हम यहाँ पे मतलब लोकलिटी में इसको कहते हैं, ये डोडा किश्तवाड़ में फेमस है, इसको कुकश के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। एप्पल, गुच्ची या नन ऑफ दीज. तो ये डोडा जो है फेमस है किसके नाम से? वो है डोडा किसके नाम से नहीं, किसके लिए फेमस है? यह है गुच्ची के लिए। गुच्ची जिसका मोरल मशरूम भी कहा जाता है। मोरचिला जो इसका नेम है। तो गुच्ची को से अपनी भाषा में अगर यहाँ से बोला जाए doda और किश्तवाड़ में ये लोकल नेम जो है इसको कुकश के नाम से भी जाना जाता है और ये फेमस है doda में। doda का ये चीज़ बहुत ज़्यादा फेमस है। चतरगिला टनल जो अभी बन रहा है 6.8 किलोमीटर लॉन्ग कनेक्ट किस डिस्ट्रिक्ट के साथ कनेक्ट होगा? doda से जो अभी चतरगिला टनल बन रहा है अभी, तो वो किस डिस्ट्रिक्ट के साथ कनेक्ट होगा? वो होगा किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट के साथ, रामबन डिस्ट्रिक्ट के साथ, कठुआ डिस्ट्रिक्ट के साथ या उधमपुर डिस्ट्रिक्ट के साथ। तो चतरगिला टनल जो है 6.8 kilometre long connect doda to Kathua. Indian India's highest road bridge located in Doda district. India का हाईएस्ट रोड ब्रिज जो है वो है doda District में, और उस ब्रिज का क्या नाम है? तो इसके ऑप्शन है ganpat bridge, Anjali Khad bridge, Lal Mandi foot bridge या नन ऑफ दीज। तो इसका सही ऑप्शन है इंडिया का हाईएस्ट रोड ब्रिज जो है वो doda District में है, जिसका नाम है ganpat bridge, जो रिवर चिनाब के ऊपर है। कैलाश यात्रा जो है वो हर साल जाती है इन द मंथ ऑफ अक्टूबर में, और वो किस डिस्ट्रिक्ट से जाती है जम्मू कश्मीर के? ऑप्शन है उधमपुर, जम्मू, किश्तवाड़ या doda. तो इसका सही ऑप्शन है doda. Vasuka Nag temple located in the district of Jammu and Kashmir. Vasuka Nag temple जो है वो कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है जम्मू कश्मीर की? वसुका नाग टेम्पल जो है वो है district doda में। Bhalessa waterfall located in which district of Jammu and Kashmir? Bhalessa waterfall जो है वो कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है जम्मू कश्मीर के? ऑप्शन है रियासी, रामबन, doda और किश्तवाड़। और ये भलेसा वाटरफॉल कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है जम्मू कश्मीर की? यह है doda District में। Kalguni river is one of the major left bank tributary of river. Kalguni river जो है मेजर लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है कौन से रिवर की? ऑप्शन है Tawi river, Chenab river, Neeru river या नन ऑफ दीज। तो कालगुनी रिवर ट्रिब्यूटरी है लेफ्ट बैंक किसकी? मेजर लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है कौन से रिवर की? यह है चिनाब रिवर की। Mela Prat is celebrated every year after Kailash Yatra के बाद मेला प्रट एक फेस्टिवल है, वो हर साल मनाया जाता है। और कौन से डिस्ट्रिक्ट में मनाया जाता है? ऑप्शन है किश्तवाड़, जम्मू, श्रीनगर या doda में। तो मेला पेट फेस्टिवल कहाँ पे मनाया जाता है कैलाश यात्रा के बाद? वो है doda District में।
Sobar Dhar Mela celebrated every year in which district of Jammu and Kashmir? Sobar Dhar Mela हर साल सेलिब्रेट किया जाता है कौन सी डिस्ट्रिक्ट में जम्मू कश्मीर की? ऑप्शन है doda, जम्मू, रियासी या नन ऑफ दीज। तो सोबर धर मेला हर साल सेलिब्रेट किया जाता है कहाँ पे? doda डिस्ट्रिक्ट में। Gupt Ganga temple in Doda located on the bank of river. Gupt Ganga temple जो है वो doda में है और कौन से बैंक के, कौन से रिवर के बैंक पे है? तो वहाँ पे एक ही मेन दरिया है जिसका नाम chenab river है। ठीक है, अब आपको बताना ये chenab river पे है या काला नाग है, नीरू रिवर पे या नन ऑफ दीज पे। तो यह है chenab river पे, नहीं नीरू रिवर पे। Who inaugurated Puneja bridge in Doda and Devika bridge in Udhampur? Devika bridge जो उधमपुर में रिसेंटली में इनॉग्रेट किया गया और पुनीजा ब्रिज जो doda में ये भी रिसेंटली में हुआ, इनॉग्रेट किया गया, तो ये किसने किए थे? ऑप्शन है मनमोहन सिंह ने, राजनाथ सिंह ने, जतिंदर सिंह ने या इसमें से कोई नहीं, नन ऑफ दीज। तो ये किसने किए थे? ये किए थे जतिंदर सिंह ने। शूटर चैन सिंह जो है कौन सी डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले हैं जम्मू कश्मीर के? ऑप्शन है doda, जम्मू, कठुआ या पुंछ। ये शूटर चैन सिंह हैं जो आ, कौन सी डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले हैं जम्मू कश्मीर के? Doda. Best quality rajma in the world are grown in which district of Jammu and Kashmir? Best quality rajma कहाँ पे पाए जाते हैं? रियासी में, जम्मू में, कठुआ में या doda में? बताए कौन सी डिस्ट्रिक्ट में बेस्ट क्वालिटी राजमा पाए जाते हैं? ये पाए जाते हैं district doda के अस्सर में। Red Meadows famous tourist places इस रेड मीडोज जो है फेमस टूरिस्ट प्लेस जो है ये कहाँ पर है? ऑप्शन है किश्तवाड़, अनंतनाग, doda या नन ऑफ दीज। तो red meadows famous tourist place कहाँ पर है? district doda में। Which district of Jammu and Kashmir for purple revolution lavender cultivation? Option है किश्तवाड़, doda, रामबन या उधमपुर। इसका सही ऑप्शन है doda. लाल द्रमन जिसको red meadows symbol of unity कहा जाता है, फेवरेट प्लेस थी किसकी? शेख मोहम्मद अब्दुल्ला की।
यहाँ पे कुछ फेस्टिवल्स मनाए जाते हैं जिनका नेम है। ये सारे फेस्टिवल्स doda में बहुत ज़्यादा फेमस हैं। मेला वट फेस्टिवल मनाया जाता है, सोबर धर्म मेल, मेला, कुद डांस, कंछोत, बिसो या बिसाखी, जंतरुधर मेला सतारह जुलाई को और कंथीधर मेला सतारह जुलाई को। गुप्त गंगा, गुप्त गंगा कहाँ पे है? नीरू रिवर पे है, on the bank of Neeru river. Footprint बताया जाता है कि यहाँ पे फुटप्रिंट है किसके? भीमसेन। एक रॉक है वहाँ पे जिस पे फुटप्रिंट है किसके? भीमसेन के। लॉन्ग केव है जहाँ पे पांडवा जो उसको यूज़ करते थे कश्मीर टू भद्रवाह, कश्मीर से अगर भद्रवाह आना हो तो इस केव का यूज़ करते थे वो कौन? पांडवास। तो यहाँ पे district doda हमारा कंप्लीट हुआ। किसी को भी अगर इसका पीडीएफ वगैरह चाहिए तो इसी वीडियोस के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके इसका पीडीएफ वगैरह डाउनलोड कर सकते हैं। इसी नहीं पूरे जितने भी हमने अभी तक कंप्लीट किए हैं डिवीज़न जम्मू की जितनी भी डिस्ट्रिक्ट्स, कुछ एक आधे डिस्ट्रिक्ट यही होगी शायद, हमारी अभी है डिस्ट्रिक्ट किश्तवाड़ जो हमने अभी नहीं पढ़ी है, तो एक दो दिन में वो भी हम कंप्लीट करेंगे। तो बाकी जितनी भी डिस्ट्रिक्ट अभी तक हमने कंप्लीट की हैं उन सभी डिस्ट्रिक्ट का नीचे पीडीएफ आपको मिल जाएगा। तो वीडियोस के नीचे, हर वीडियोस के नीचे, उसी वीडियोस के नीचे जो भी जिस वीडियोस का, जिसकी वीडियोस ऊपर होगी उसी वीडियोस के नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका पीडीएफ भी होगा। जिसने डाउनलोड करना हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके उसके वीडियोस के नीचे पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो ठीक है, ओके बाय।